नमस्कार, मैं दिव्या, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। वैसे उम्मीदवार जो बैंक में नौकरी की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए सुनहरा मौका है। दरअसल junior assistant manager grade O और एग्जीक्यूटिव के पदों पर भर्ती के लिए IDBI बैंक द्वारा अधिसूचना जारी की गई है। यह भर्ती कुल इक्कीस सौ पदों पर की जानी है, जिनमें जूनियर असिस्टेंट मैनेजर के कुल आठ सौ पदों पर भर्ती की जाएगी, तो वहीं एग्जीक्यूटिव के कुल तेरह सौ पदों पर भर्ती होगी। इन पदों पर भर्ती के लिए इच्छुक उम्मीदवार इसके आधिकारिक website I B P S online dot I B P S dot in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। आवेदन लिंक हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। आवेदन करने की अंतिम तारीख 6 दिसंबर वर्ष 2023 निर्धारित की गई है। उम्मीदवार को आवेदन शुल्क के रूप में हजार रुपए देने होंगे। वहीं आरक्षित वर्ग जिनमें अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और दिव्यांग उम्मीदवार शामिल है, उन्हें दो सौ रुपये आवेदन शुल्क के रूप में देने होंगे। यदि उम्मीदवार के शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो उम्मीदवार की योग्यता पदानुसार निर्धारित किए गए हैं। जूनियर असिस्टेंट मैनेजर के पद के लिए उम्मीदवार को स्नातक न्यूनतम साठ फीसदी अंकों के साथ पास होना जरूरी है। लेकिन यदि आरक्षित वर्ग की बात करें तो इन अभ्यर्थियों को स्नातक पचपन प्रतिशत अंक के साथ पास होना जरूरी है। वहीं एग्जीक्यूटिव पद के लिए उम्मीदवारों को केवल स्नातक उत्तीर्ण होना जरूरी है। यदि इन पदों पर उम्मीदवारों के उम्र सीमा की बात करें तो उम्मीदवार की न्यूनतम आयु 20 वर्ष और अधिकतम आयु 25 वर्ष होनी चाहिए। विज्ञापन के अनुसार 2 नवंबर उन्नीस से पहले उम्मीदवार का जन्म ना हुआ हो और 1 नवंबर 2003 के बाद उम्मीदवार का जन्म ना हुआ हो। हालांकि आरक्षित वर्ग को उम्र सीमा में भी छूट दिए जाएंगे। अभ्यर्थियों का चयन चार चरणों में होगा, जिनमें सबसे पहले उम्मीदवारों के ऑनलाइन टेस्ट लिए जाएंगे। यहां से पास होने के बाद दस्तावेज सत्यापन किया जाएगा, फिर उम्मीदवारों के पर्सनल इंटरव्यू लिए जाएंगे और अब आखिरी में चिकित्सा परीक्षण किया जाएगा। चयनित उम्मीदवारों के वेतन की बात करें तो जूनियर असिस्टेंट मैनेजर के पदों पर इन्हें प्रति वर्ष छह दशमलव एक चार लाख रुपए से लेकर छह दशमलव पाँच शून्य लाख रुपए दिए जाएंगे। वहीं एग्जीक्यूटिव के पदों पर उम्मीदवारों को भर्ती के लिए पहले वर्ष में हर महीने उनतीस हजार रुपये और दूसरे साल में इकतीस हजार रुपये हर महीने दिए जाएंगे। चलिए अब आगे हम आपको इसके आवेदन प्रक्रिया के बारे में बताते हैं। ध्यान रहे कि जब भी आप आवेदन करने जाएं तो उससे पहले नोटिफिकेशन जरूर पढ़ लें। इसका भी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। यदि आपके आवेदन में किसी प्रकार की गलती होती है तो उसे रिजेक्ट कर दिया जाएगा। आवेदन करने के लिए आप इसके आधिकारिक वेबसाइट पर जाएं। इसके आधिकारिक वेबसाइट के मुख्य पृष्ठ पर आपको ऑनलाइन आवेदन करने का लिंक दिख जाएगा। इसे क्लिक करके यहाँ अपना पंजीकरण कर लें। यहाँ पर दिए गए आवेदन पत्र को निर्देशानुसार भर ले, फिर मांगे गए दस्तावेजों को अपलोड कर दें। जब प्रक्रिया पूरी हो जाएगी फिर आप मांगे गए आवेदन शुल्क के अनुसार भुगतान करें। अंत में दिए गए विवरणों को दोबारा चेक जरूर करें और अब आखिर में सबमिट बटन पर क्लिक कर दें। आपके आवेदन पूरे हो जाएंगे। आज के लिए फिलहाल इतना ही। धन्यवाद।